आज की एक्सरसाइज आप लोगों की सीएसएस ग्रिड की स्किल्स को टेस्ट करेगी। मैं आप लोगों को एक्सरसाइज दूंगा जिसमें आपको अपनी सीएसएस ग्रिड की स्किल्स को अप्लाई करके एक लेआउट को बनाना है। अगर आप लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में चैलेंज एक्सेप्टेड जरूर लिख देना, इससे मुझे पता चल जाएगा कि आप लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, लेट्स रोल द इंट्रो. तो गाइज मैं आ चुका हूँ अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर और अभी मैं आप लोगों को जो एक्सरसाइज देने वाला हूँ, एक्सरसाइज नंबर 7 जो हमारी है वो होने वाली है हमारी अल्ट्रा एडिट वाली वेबसाइट का नीचे वाला पार्ट आप लोगों को डिजाइन करना है। तो मैं आ जाऊंगा यहाँ पर, एक वीडियो 44 के नाम से फोल्डर बनाऊंगा, वीडियो 44, और मैं यहाँ पर शिफ्ट राइट क्लिक करके इसको वीएस कोड में खोलूंगा। एक बॉयलर प्लेट टेम्पलेट डालूंगा यहाँ पर। उप्स, मैंने क्या किया, index dot H T M L और एक बॉयलर प्लेट टेम्पलेट यहाँ पर डाली जाएगी। और इसके अंदर मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि आप लोगों को जो ये वेबसाइट है, मैं ज़रा इसको कमेंट आउट कर देता हूँ और मैं लिख भी दूंगा कि design the body of this website, ठीक है। तो ये आप लोगों को करना है। तो मैं ज़रा इसको खोल के आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो जो अल्ट्रा एडिट की वेबसाइट थी जो कि हम लोगों ने बनाई थी, जिसका नैव बार हमने बनाया था पिछली एक्सरसाइज में, अब आप लोगों को क्या करना है, सीएसएस ग्रिड का इस्तेमाल करके आपको ये बनाना है, ठीक है। अब यहाँ पर जो कैच है वो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, और कैच ये है कि आप लोग सबसे पहले डाउनलोड करो अल्ट्रा एडिट, और जो डाउनलोडेड फाइल होगी उसको आप लोगों को सर्व करना है राइट फ्रॉम योर कंप्यूटर। अब आप लोग अगर मेरी तरह विंडोज में हो तो आप लोगों को यहाँ पर डाउनलोड 32 बिट पर क्लिक करना है, और जैसे आप लोग यहाँ डाउनलोड 32 बिट पर क्लिक करोगे ये अल्ट्रा एडिट जो है डाउनलोड हो जाएगा। और जैसे ये डाउनलोड हो जाएगा मैं एक काम करूंगा, इसको प्लेस कर लूंगा अपने फोल्डर के अंदर। तो मैं इसको अपने डाउनलोड से कट करके यहाँ ले आया हूँ और U E underscore English इस फाइल का नाम है। तो मैं आप लोगों को बस ये बताना चाहता हूँ कि अगर मैं यहाँ पर एक A H R F is equal to U E English dot E X C लिखूँ और यहाँ पर लिखूँ download ultra edit, download U E, और अगर मैं आप लोगों को अभी इसको दिखाऊँ वेबसाइट को, तो आप लोग ये देखना कि जैसे मैं डाउनलोड यूई पर क्लिक करूंगा ये डाउनलोड हो जाएगा। और इस बार ये जो डाउनलोड हो रहा है ना वो यहीं से आएगा। तो आपके सर्वर पे, यानी कि आपका ये जो कंप्यूटर है, सर्वर मैं क्या बोल रहा हूँ, जब आप अपनी लोकल वेबसाइट चलाते हो तो आपका सर्वर आपका लोकल कंप्यूटर ही होता है। तो आपके इस लोकल कंप्यूटर में U E underscore English dot E X C नाम की फाइल होनी चाहिए और यहाँ से आप लोग सर्व करोगे इसको। यानी कि आप लोग ये जो लिंक्स इस्तेमाल करने वाले हो ना, ये लिंक्स आपके यहाँ से आने चाहिए, यानी कि जैसे इस लिंक पर क्लिक किया जाए तो ये U E underscore English dot E X C download हो जाए, ठीक है। तो आपको इस लिंक का इस्तेमाल करना है इन सब जगह पर। ये जितने भी लिंक्स हैं आप सेम लिंक यूज़ कर लेना for the sake of convenience. और आप लोगों को सी एस एस ग्रिड से इसको डिज़ाइन करना है। तो सी एस एस ग्रिड से आप लोग इसको डिज़ाइन करोगे और जो कंप्यूटर होगा आपका, जो बड़ी स्क्रीन होगी, डेस्कटॉप होगा, उस पर तीन कॉलम्स दिखने चाहिए और आपका जो फ़ोन है उसमें एक कॉलम दिखना चाहिए। तो मैं अगर यहाँ पर देखूँ अल्ट्रा एडिट इस चीज़ को किस तरह से करता है, तो I guess यहाँ पर भी आप फ़ोन में आओगे तो एक कॉलम दिख रहा है और आप इस तरह से करोगे तो तीन कॉलम्स दिख रहे हैं, ठीक है। तो आप लोगों ने सिंपली करना ये सी एस एस ग्रिड से इतना पोर्शन जो है वो डिज़ाइन करना है। हमने नैव बार जो है डिज़ाइन करा था ऑलरेडी अपने पिछले वीडियो में, पिछली एक्सरसाइज में, आप लोग वहाँ से इसको कॉपी करके ला सकते हो। सिंपली कॉपी करो, nav बार को उठा के यहाँ पर ले आओ। ये पोर्शन भी अगर आप लोग डिज़ाइन करोगे तो काफ़ी अच्छा लगेगा आप लोगों को भी, लेकिन मैं इस वाले पोर्शन को एक्सरसाइज का पार्ट नहीं रखता हूँ। आप डायरेक्टली यहाँ से भी स्टार्ट कर सकते हो, यानी कि ये पोर्शन डिलीट कर सकते हो पूरा। और बाय the way एक चीज़ आप लोगों को बताता हूँ, अगर आप इंस्पेक्ट करोगे ना यहाँ पर, और मान लो ये वाला जो हमारा पोर्शन है इस वेबसाइट का, जो कि ये है, देखो ये ऊपर देखो हाईलाइट हो रहा है ना, मैं डिलीट की दबाऊंगा यहाँ पर इसको सेलेक्ट करके तो ये डिलीट हो जाएगा यहाँ पर। तो मैं जस्ट आप लोगों को अगर दिखाऊं तो अब यहाँ पर देखो, मैं इसको रीलोड करके आपको दोबारा दिखाता हूँ कि ये वाला जो पोर्शन है ना जिसके अंदर डाउनलोड अल्ट्रा एडिट है, ये ये वाला पोर्शन है, ये वाला पोर्शन पी बी रो वाला, ये वाला पोर्शन है, ठीक है, ये। तो अगर मैं इसको सेलेक्ट करके इस पर क्लिक करके डिलीट की दबाता हूँ तो ये उड़ जाएगा। तो आप इस फॉर्मेट में बना लेना, और ये जो सारे लिंक्स होंगे, इवन ये लैंग्वेजेस अलग है, लेकिन उसके बाद भी आप सिंपल एक ही लिंक यूज़ कर लेना। और अलग अलग लिंक यूज़ करते हो आप लोग, अलग अलग वर्जन डाउनलोड करके सारों के लिंक्स लगाते हो तो तो स्पेशल शाउट आउट है यार आपको। बट अगेन मैं आप लोगों को यहाँ पर सी एस एस ग्रिड सिखाना चाहता हूँ, और इसीलिए मैं चाहता हूँ कि आप लोग जो है अगर एक ही बार डाउनलोड करके और एक ही लिंक्स जो है वो लगा दें, आ, वो आप लोग जो है कर सकते हो। लेकिन बस एक चीज़ ये है कि आपका ये लोकल कंप्यूटर से सर्व होना चाहिए, ये थोड़ा सा यहाँ पर आप लोगों को ध्यान रखना है। तो आप में से सभी लोगों को शाउट आउट मिलेगा जो जो इसको सॉल्व करेगा, सबको शाउट आउट दूंगा। चैलेंज एक्सेप्टेड जरूर लिख देना लाइक करके वीडियो को। मुझे पता है बहुत कम लोग वीडियो को लाइक करते हैं, बट अगर आप करोगे तो मुझे दिल से बहुत अच्छा लगता है। तो अगर आप करना चाहो तो you can hit the like button. बाकी मैं आने वाले वीडियोस में आप लोगों को और भी बहुत सारी चीज़ें बताऊंगा। इस वाली एक्सरसाइज में यार काफ़ी मज़ा आया था, आप में से कई लोगों को मैंने जो सॉल्यूशन है एनालाइज भी किया था, मुझे जो है काफ़ी सही लगा आप लोग का अप्रोच कि आपने कई चीज़ें इस तरह से करी कि यार मैं भी अमेज हो गया कि यार हाँ यू आर अंडरस्टैंडिंग कि यार लिंक कहाँ पर यूज़ करना है, लाइक के अंदर आपको लिंक यूज़ करना है। तो एक चीज़ तो मुझे यहाँ पर समझ में आ रही है कि जैसे जैसे हम लोग कोडिंग करते हैं, जैसे जैसे हम लोग करते हैं काम, हमारे एक अपनी कॉमन सेंस भी बिल्ड होती जाती है, अपने से भी हम एक्सप्लोर करते हैं। हो सकता है आपने खुद से कुछ ऐसा एक्सप्लोर करा हो जो कि मुझे ना आता हो, और आप जब उसको यूज़ करते हैं तो मैं भी सीखता हूँ यार, हम सब स्टूडेंट्स हैं, सीखते हैं ज़िंदगी में, ठीक है। तो आ, मैं फ़िलहाल के लिए इंतज़ार करूँगा आपकी इस एक्सरसाइज का सॉल्यूशन का। अगर Sigma Web Development playlist को एक्सेस नहीं किया है ना तो इसको ज़रूर एक्सेस कर लेना। यहाँ क्लिक करके करना इसको बुकमार्क, यहाँ क्लिक करके इसको करना save. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.